Committee to social justice, yes.
Okay, finally 22 जनवरी को ram mandir का कॉन्सेक्रेशन सेरेमनी है। आपने कहा कोई ऐसा गांव नहीं जहां BJP के वर्कर्स, आरएसएस के वर्कर्स ना पहुंचे हों चावल बांटने के लिए, उसकी चर्चा करने के लिए। मुझे ये बताइए, बहुत डिबेट चल रहा है, किसको इनवाइट किया, किसको जाना चाहिए, किसको नहीं जाना चाहिए, इस पे आपकी क्या राय है?
देखिए, मेरे हाथ में एक किताब है बरखा जी, मैं चाहता हूं इसका फोटो हो जाए।
एक, एक मिनट, ये तस्वीरों से हम निकले तो हम आपकी किताब भी देख पाए। एक मिनट के लिए, हाँ जी दिखाइए प्लीज, दिखाइए किताब।
हाँ।
हाँ जी, क्या लिखा है इसमें?
ये है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया
जी जी जी,
जो सारे देश के सोशलिस्टों के आदि पुरुष हैं।
जी।
इन्हो, इन्होंने लिखा है राम कृष्ण और शिव, और दूसरा लिखा है रामायण मेला।
जी।
हम ram को अपना आराध्य मानते हैं।
जी।
ram हमारी भारतीय संस्कृति के वाहक हैं, वो साम्राज्यवादी नहीं है। वो बाली को हरा करके सुग्रीव को राज देते हैं, वो रावण को हरा करके उसके भाई को राज देते हैं। वो अपनी पत्नी के लिए इतने विचलित हैं, इतने विचलित हैं कि साधारण आदमी की तरह से रोते गाते हैं। कृष्ण भिन्न है, ram रोते हैं, कृष्ण रोते नहीं है। वो सफलताएं प्राप्त करते हैं। लेकिन वृंदावन में भी जयराम जी की होती है और ayodhya में जय कृष्ण जी नहीं होती, उनकी मर्यादाओं की वजह से। उनके मंदिर का निर्माण सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद हुआ है।
जी।
भारतीय जनता पार्टी उसको अपनी पार्टी का कार्यक्रम बनाने में लगी हुई है, जो गलत भी है, अनुचित भी है और भगवान श्री ram की मर्यादा के खिलाफ। जिसके लिए भगवान
लेकिन आपने खुद ही आपने खुद ही कहा कि ये सुप्रीम कोर्ट के वर्डिक्ट के बाद हो रहा है, जो भी हो रहा है।
जी जी जी
तो अगर तो तो जो इनविटेशन अगर जिसको जाता है उनको अटेंड तो करना चाहिए फिर, क्योंकि ये BJP का इनविटेशन नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है।
मैं इस राय का हूं, मैं और मेरी पार्टी और मेरा नेता इस राय का है, अगर वहां से रेस्पेक्टफुली किसी को बुलाया जाता है तो प्राण प्रतिष्ठा में जाकर के जो इंडियन ट्रेडिशंस हैं उनको रिच करना चाहिए। ram के खिलाफ बयान देने से अगर वोट बढ़ती हैं तो कोई हमसे बहस कर ले।
जी, तो आप।
और पूरे देश में कोई भी, इवन the Muslims, मैं सैल्यूट करता हूं फारूक अब्दुल्ला को, जिसने कहा कि वो खाली हिंदुओं के ram नहीं है, वो हमारे भी हैं, इमाम हिंद है। तो।